फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताने वाला हूं जिसे अगर आप फॉलो करते हो तो Petrol pump में Petrol या Diesel भराते समय आपके साथ धोखाधड़ी नहीं होगा, Petrol या Diesel की चोरी नहीं होगी। और जो बात मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं इसके बारे में शायद आपको बिल्कुल पता नहीं होगा और शायद आज तक आपको इसके बारे में किसी ने बताया भी नहीं होगा। Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, petrol and diesel filling tips and trick series का ये पार्ट थर्टी है। इस सीरीज के कंप्लीट वीडियोस के प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आगे इस वीडियो को आप पूरा देखें क्योंकि सारे पॉइंट को क्लियर करना जरूरी है। और अगर आप चैनल पे नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले। चलिए टॉपिक की बात करते हैं। तो आप अपनी गाड़ी को लेके गए Petrol pump में, उसमें Petrol या Diesel भराने के लिए। तो सबसे पहला चीज, जो इंपॉर्टेंट चीज जिसका आपका ख्याल में रखना है, आपको ध्यान देना है, जिसके बारे में मैंने आपको कई वीडियोस में बताया और इस पॉइंट के बारे में तो आपको पहले से ही पता होगा कि आपको मीटर में पहले देख लेना है कि जो रीडिंग है वो जीरो से स्टार्ट होना चाहिए, मीटर जीरो पे सेट होना चाहिए Petrol या Diesel डालने से पहले। तो आपने वो तो ध्यान में रख लिया, लेकिन ये जो फ्रॉड है जिसके बारे में आपको बताना चाह रहा हूं या जो ट्रिक है जिसके बारे में बताना चाह रहा हूं वो जीरो के बाद ही स्टार्ट होता है। इस ट्रिक का नाम है मीटर जंप फ्रॉम जीरो। मैं आपको समझाता हूं। देखिए अभी क्या है कि मोस्टली जो हमारे Petrol pump में Petrol Dispenser Machine होते हैं ये सब ऑटोमेटिकली सॉफ्टवेयर के हेल्प से रियल टाइम में मॉनिटर सुपरवाइज होते हैं, कंट्रोल होते हैं। लेकिन India को आपको पता है कि हर चीज़ का यहाँ पे जुगाड़ है, लोग हर तरह से हर चीज़ का लूप होल निकाल लेते हैं, जुगाड़ निकाल लेते हैं। अब अगर चोर लोग जो है वो Petrol pump में चोरी करने का जुगाड़ निकाल रहे हैं तो मैं आपको बचने का जुगाड़ बताता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, बेसिकली आपको क्या ध्यान में रखना है, तो जैसे ही आपकी गाड़ी में Petrol या Diesel डालना शुरू हो जाए तो आपका जो नज़र है वो मीटर में होना चाहिए और कहीं नहीं होना चाहिए। अब मीटर जो है वो जीरो से स्टार्ट हुआ, उसका रीडिंग स्टार्ट हुआ बढ़ना, तो आपको ये मेक श्योर करना है, इस बात को ध्यान में रखना है कि जीरो के बाद जो अगला नंबर मीटर में दिखाई दे रहा है वो जीरो से लेकर पांच के बीच में ही होना चाहिए। अब जीरो से वन हो, टू हो, थ्री हो, फोर हो, फाइव हो, यहां तक ठीक रहता है। लेकिन ऐसा हो जाए कि जिस मशीन से आप Petrol या Diesel डलवा रहे हो वहां पे जीरो के बाद जंप करके रीडिंग डायरेक्ट दस पे चला जाए, पंद्रह पे चला जाए या बीस पे चला जाए, तो हो सकता है कि उस मशीन में छेड़छाड़ किया गया है। मैं आपको यहाँ पे क्लियर करना चाहूंगा कि ये जितने भी मशीन होते हैं वो जितनी भी ऑयल मार्केटिंग कंपनीज वगैरह है जो इन मशीन को बनाती है वो कंपनीज इन्हें कैलिब्रेट करके बेचती है। इनका जो सॉफ्टवेयर वो पहले से ही प्रोग्राम्ड होता है कि किस तरह से वो काम करेगा। और चाहे आप कम का Petrol डलाओ, पचास सौ डेढ़ सौ का डलाओ, चाहे आप ज़्यादा का डलाओ, पाँच सौ हज़ार पंद्रह सौ दो हज़ार का Petrol या Diesel डलाओ, फिर भी जो रीडिंग है वो आइडियली तो जीरो से तीन होना चाहिए जो पहला रीडिंग इसके बीच में, लेकिन दो आप टॉलरेंस लिमिट मान लो, यानी जीरो से पाँच के बीच में ही होना चाहिए। तो बहुत तेजी से आप देखते हो कई बार रीडिंग भागता है मीटर का, फिर भी जीरो के बाद जो अगला नंबर है वो पाँच के अंदर का ही होना चाहिए। अब ये एक ऐसा पॉइंट है जिसके बारे में बहुत से लोगों को जानकारी नहीं होती है और बहुत रिसर्च के बाद मैं आपको ये जानकारी आपके साथ शेयर कर रहा हूं। तो इस बात पे आप इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर ले क्योंकि इस तरह का कंटेंट आपको इस चैनल पे मिलता ही रहता है।
अब यहाँ पे ये भी क्लियर करना जरूरी मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये तो एक तरीका हो गया। वैसे Petrol pump में बहुत तरह से धोखाधड़ी की जाती है, बहुत सारे और भी ट्रिक होते हैं जिनसे कि लोगों को बेवकूफ़ बनाया जाता है, Petrol या Diesel कम डाला जाता है। अब इस सीरीज में मैंने आपको पहले ही बता दिया कि टोटल 30 वीडियोज़ है, तो उसका लिंक जो है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां पर जाए, उस जो प्लेलिस्ट है उसे एक्सप्लोर करें, आपको बहुत सारी अच्छी अच्छी जानकारियां मिलेगी जिसके बारे में आपको बिल्कुल पता नहीं होगा, वो भी जानकारी आपको मिलेगी। वैसे आज की ये जानकारी जो मैंने आपके साथ शेयर की, इसके बारे में आपको जानकारी थी कि नहीं थी, ये आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। उम्मीद है कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.